हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूँ आपका class time you tube chenel में। दोस्तों, आज के इस video mai मैं आपको करवाने वाली हूँ राजस्थान High Court LDC के exam के लिए इंग्लिश के टॉप 50 one word. One word में मैं आपको वही Question करवाऊंगी जो कई exam में आ चुके हैं और जो LDC के exam के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो दोस्तों, अच्छे से इनको याद करके चलना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First, art of map making, मतलब कि मानचित्र बनाने की कला। इसके लिए one word होगा cartography. Art of map making, cartography. Next, being unable to pay one's डेप्ट, मतलब किसी का कर्जा चुकाने में अनेबल होना। तो इसके लिए one word होगा insolvent. Being unable to pay one's डेप्ट, insolvent. Next, an office without any work but high pay, मतलब कि एक ऑफिस बिना किसी काम का लेकिन उसमें हाई पेमेंट हो, उसके लिए one word क्या होगा? Sinecure. An office without any work but high pay, sinecure. Next, medicine to contract the effect of poison. Medicine to contracted the effect of poison, इसके लिए one word होगा एंटीडोट, मतलब कि एक ऐसी मेडिसिन जो पॉइजन के इफेक्ट को कम करती है, जहर के इफेक्ट को कम करती है, उसके लिए one word होगा antidote. Next, wish to do good to others, benevolence, मतलब कि किसी दूसरों के लिए अच्छाई करना, उसके लिए क्या होगा one word? बेनेवोलेंस, परोपकारी। नेक्स्ट, फियर ऑफ हाइट, इसके लिए one word होगा एक्रोफोबिया। फियर ऑफ हाइट मतलब कि ऊंचाई से डरना, ऊंचाई से डरने के लिए one word होगा acrophobia. Next, existing since old time, इसके लिए one word होगा एंटिक, मतलब कि जो पुराने समय से एग्जिस्ट हो, उसके लिए one word होगा antique. Next, a place where bees are kept, वह जगह जहाँ पर मधुमक्खियों को रखा जाता है, तो उसके लिए one word क्या होगा? Apiary. A place where bees are kept, apiary. Next, artificial centre for honey bees, hive, मतलब कि ऐसा आर्टिफिशियल जगह जहाँ पर शहद को रखा जाता है, उसको क्या बोलते हैं? हाइव। हाइव यानी कि छत्ता। Next, belief not, belief not based on reason और नॉलेज, मतलब कि किसी भी चीज़ पर आंखें बंद कर कर विश्वास करना, उसको क्या बोलते हैं? उसके लिए one word होगा सुपरस्टिशन, मतलब कि अंधविश्वास। बिलीफ नॉट बेस्ड रीजन और knowledge, superstition. Next, that can be perceived by the sense, मतलब कि जिसको हम महसूस कर सके, मतलब हमारे सेंस के द्वारा हम महसूस कर सके, उसके लिए one word होगा perceptible. That, that can be perceived by the sense, perceptible. Next, one who holds, one who holds that nothing is or can be known of the existence of God. वह व्यक्ति जिसका सिद्धांत यह है कि ईश्वर के विषय में ना जाना गया है और ना जाना जा सकता है, ऐसा व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति के लिए one word क्या यूज होगा? Agnostic. One who hold that nothing is और can be known of the existence of God, agnostic. Next, capable और living both on land and water, मतलब कि ऐसा प्राणी जो पृथ्वी और पानी दोनों पर रहने में कैपेबल हो। इसके लिए one word होगा भाई बाप जिन। Next, a government by one man, मतलब कि जहाँ पर एकात्मक शासन होता है उसके लिए one word होगा autocracy. Next, the science of foretelling events by star, मतलब कि स्टार्स के द्वारा फॉरटेलिंग करना, भविष्य बताना, उसके लिए one word होगा astrology. Next, the study of insect, insects की स्टडी करना, कीट विज्ञान, उसके लिए one word होगा entomology. Next, an admirer of art, उसके लिए one word होगा डिली, डिलिएंट। एडमायरर ऑफ आर्ट, उसके लिए होगा dilettante. Next, whose meaning is difficult to understand, मतलब कि जिसका हम समझना कठिन हो, उसके लिए one word होगा एब्स्ट्रूस, दुर्बोध। जिसको समझना कठिन हो उसके लिए one word होगा abstruse. Next, that which can not be perceived by touch, मतलब कि जिसको टच करके महसूस नहीं किया जा सकता है, उसके लिए one word होगा intangible. Next, that which can be easily believed, मतलब कि जिसमें इजीली बिलीव्ड किया जा सकता है, आसानी से विश्वास किया जा सकता है, उसके लिए one word होगा क्रेडिबल, विश्वसनीय। Next, things taken by robots, things taken by robots, इसके लिए one word होगा booty. Next, strong dislike between two person, मतलब कि दो लोगों में एक दूसरे के प्रति बहुत ही घृणा होना, उसके लिए one word होगा एंटीपैथी, एंटीपैथी मतलब कि घृणा।
Next, that which can not be erased by removed, that which can not be erased और रिमूव्ड, मतलब कि जिसको मिटाया नहीं जा सकता है और मिटाया या हटाया नहीं जा सकता है, उसके लिए one word होगा indelible. Next, study of coins, इसके लिए one word होगा numismatic. Study of coins numismatic, मतलब कि कॉइन्स की स्टडी करना होगा numismatic. Next, that which can easily be curved without breaking, मतलब कि जिसको इजीली मोड़ा जा सकता है बिना तोड़े। जैसे कि एक स्टिक है, इसको बिना तोड़े ऐसे मोड़ दिया जाता है, इसके लिए one word होगा फ्लेक्सिबल। ये क्या है? फ्लेक्सिबल है, ये मतलब टूट रही है, ये फ्लेक्सी इजीली मोड़ी जा सकती है, इसके लिए one word होगा flexible. Next, speak in very low tone, मतलब कि बहुत ही धीरे बोलना, फुसफुसाना, इसके लिए one word होगा विस्पर, फुसफुसाना। Next, serious crime like murder, मतलब कि बहुत ही घिनौना अपराध, जघन्य अपराध, उसके लिए one word होगा felony. Next, search for something, किसी चीज़ को सर्च करना, उसके लिए one word होगा quest, search for something quest. Next, a short summary of book और स्पीच, मतलब कि किसी स्पीच या बुक की शॉर्ट समरी, उसके लिए one word होगा epitome. Next, a short saying और poem which express an idea in a very clever and amusing way, मतलब कि एक छोटी सी कहावत या पोएम टाइप हो जिसमें एक अम्यूजिंग वे से, मतलब कि एक हास्यप्रद तरीके से बोली गई हो, उसके लिए one word होगा epigram. Next, a short amusing story about some real person और इवेंट, मतलब कि एक छोटी सी स्टोरी, मतलब कि बनाई गई कहानी जो कि एक रियल पर्सन और इवेंट, मतलब कि किसी घटना पर आधारित हो, उसके लिए one word होगा एंटी एनेक्डॉट, सॉरी उसके लिए one word होगा anecdote. A short amusing story about some real person और इवेंट, किसी सत्य घटना पर आधारित हो, उसके लिए होगा anecdote. Next, science of weight, मतलब कि जो किसी चीज़ का वेट का साइंस होता है, उसके लिए one word होगा metrology. Next, science of time, मतलब कि किसी टाइम का साइंस क्या कहलाएगा, horology. Next, loss of memory, मतलब कि जो मेमोरी का टोटली जो लॉस हो जाता है, उस एक बीमारी होती है, उसके लिए one word यूज होता है amnesia, loss of memory amnesia.
Next, government by official, मतलब कि एक ऑफिशियल जो गवर्नमेंट होती है उसके लिए one word होगा ब्यूरोक्रेसी। दोस्तों जो ये one word है इनको बहुत अच्छे से आपको याद करके चलना है क्योंकि ये वो सारे one word है जो exam में आ चुके हैं। Next, government by elected representative, मतलब कि जो गवर्नमेंट होती है मतलब कि लोगों के द्वारा इलेक्ट होके आए, उसके लिए one word यूज होगा डेमोक्रेसी। जैसे कि हमारे इंडिया में जो गवर्नमेंट है वो कैसी है, डेमोक्रेसी है, मतलब कि लोगों का शासन है यहाँ पे, लोगों के लिए लोगों का शासन है। नेक्स्ट, हैटर ऑफ मैरिज, मतलब कि जो वह व्यक्ति जो मैरिज से हैट करता हो, नफरत करता हो, उसके लिए one word होगा misogamist. Hater of marriage misogamist. Next, one who believe, one who believe that nothing can be said about God, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो ये बिलीव करता हो कि भगवान के बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, मतलब कि भगवान है या नहीं है इसके बारे में वो कुछ भी नहीं कहा जा सकता है, इसके लिए one word यूज होगा एग्नोस्टिक। ऐसे व्यक्ति के लिए वर्ड यूज करेंगे agnostic. Next, one who can neither read और नो राइट, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो पढ़ और लिख नहीं सकता है, उसके लिए one word यूज होगा illiterate. Next, hater of book, sorry यहाँ पर हैटर होना चाहिए था, हैटर ऑफ बुक मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो बुक से हैट करता हो, बुक से हैट करता हो, उसके लिए one word यूज होगा misobiblic. Hater of books misobiblic. Next, a period of ten year, मतलब कि दस साल का एक जो पीरियड होता है उसके लिए one word यूज होगा डिकेड। दस साल का जो पीरियड होता है उसके लिए decade. A man who is a great over of book, sorry lover of book, a man who is great lover of book, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत ही पुस्तक प्रेमी हो, उसके लिए one word यूज होगा बिब्लियोफिल। पुस्तक प्रेमी जो बुक से बहुत लव करता हो उसके लिए one word होगा bibliophile. Next, eater of flesh, मतलब कि मांस खाने वाले, उसके लिए one word यूज होगा carnivore. Eater of flesh carnivore. Next, one who can not be easily pleased, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जिसे आसानी से खुश नहीं किया जा सकता है, उसके लिए one word यूज होगा fastidious. Fastidious. Next, the act of killing a human being, मतलब कि मानव हत्या, मानव हत्या के लिए जो one word है वो यूज होगा homicide. The act of killing a human being homicide. Next, one who live in a seclusion with thoughts of God, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जो भगवान में लीन हो गया हो, कहीं ऐसी जगह बैठा हो और भगवान में लीन हो गया हो, उसके लिए one word यूज होगा हर्मिट। हर्मिट यानी होता है साधु। One who live in seclusion with thoughts of God, मतलब कि भगवान के विचारों में खो गया हो, उसके लिए one word होगा hermit. Next, that which can be easily understood, मतलब कि एक ऐसी चीज़ जिसको इजीली अंडरस्टूड किया जा सकता है, समझा जा सकता है, उसके लिए one word यूज होगा intangible. That which can be easily understood, intangible. Next, a disease in which a man suffer from sleeplessness, मतलब कि एक ऐसी बीमारी जिसमें किसी व्यक्ति को नींद नहीं आ रही हो, अनिद्रा की बीमारी, तो दोस्तों उसके लिए one word होगा insomnia. A disease in which a man suffer from sleeplessness, मतलब कि एक ऐसा व्यक्ति जिसमें वह सफ़र कर रहा हो स्लीपलेसनेस की बीमारी से, उसके लिए one word होगा insomnia. Next, hater of mankind, मतलब कि जो मनुष्यों से हेट करता हो, उसके लिए one word होगा misanthrope. Next, the murder of one's husband, मतलब कि किसी हस्बैंड का मर्डर करना, उसके लिए one word होगा मैट्रिसाइड। तो दोस्तों यहाँ पर हमारे one word खत्म होते हैं। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो? अगर आप वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और सभी दोस्तों में शेयर कर दें ताकि उनको भी इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।